चलिए हेलो एवरीवन, हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो रहा है और चैप्टर का नाम क्या है, बहुत सिंपल चैप्टर है। चैप्टर है प्रोडक्ट डिसीजन। अब सर ये प्रोडक्ट डिसीजन क्या होता है और इसको हम किस तरीके से करते हैं वो सारी चीज़ें हम देखेंगे प्रोडक्ट डिसीजन को, ठीक है ना। सबसे पहले हमें समझना होगा कि हमारा जो है प्रोडक्ट क्या होता है। अगर मैं सिंपल सी बात करूं तो हमारे मन में होता है, जैसे आ, मेरे सामने क्या है, एक ये आप देख रहे होंगे ये पानी की बोतल है, ठीक है। और जो ये पानी की बोतल है जब हम खरीदने जाते हैं तो मान लेते हैं कि लेट्स सपोज कि हमने बीस रुपए का ये पानी का बोतल खरीदा, तो हम यही मानते हैं कि सिर्फ हमने पानी खरीदा है, जबकि ऐसा नहीं है। प्रोडक्ट का मतलब ये पानी तो है ही है, साथ के साथ ये बॉटल भी आपने खरीदा है। कई बार होता है बोलते हैं पानी महंगा हो गया, पहले दस का आता था बॉटल अब बीस का हो गया। तो पानी जरूरी नहीं है महंगा हुआ हो, क्या पता जिस कंटेनर में पानी को रखा जाता है वो प्लास्टिक महंगी हो गई हो, क्या पता जो स्टीकर लगाया जा रहा है वो स्टीकर महंगा हो गया हो, क्या पता जो लेबर इसको पैकिंग करता हो वो महंगा हो गया हो। तो हमारा कई बार होता है कि हम प्रोडक्ट का मतलब बेसिकली हम क्या मानते हैं प्रोडक्ट को कि जो चीज़ें हमें यूज़ करना है उसको हम प्रोडक्ट बोल देते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं मोबाइल फ़ोन लूँ तो मोबाइल फ़ोन जो है आप किस लिए लेते हो, मेन पर्पस क्या है मोबाइल फ़ोन लेने जाते हो। हालांकि आप बहुत सारे फीचर्स देखते हो कि हमें ये चाहिए, हमारे कैमरा होना चाहिए, ये होना चाहिए, लेकिन मेन फीचर पर्पस क्या होता है, मेन पर्पस है कॉलिंग। अगर मैं आपको कैमरा मान लो सुपीरियर दे दूं, डीएसएलआर से भी बेटर कैमरा दे दूं और स्क्रीन बहुत मान लेते हैं कि 144 हर्ट्ज का एकदम सुपर हर चीज़, मैं इसमें सिम नहीं डालने दूंगा, क्या आप इस मोबाइल फ़ोन को खरीदोगे? नहीं खरीदोगे। तो मेनली जब आप मोबाइल फ़ोन खरीदते हो तो आपका पर्पस क्या होता है, आपका पर्पस होता है कॉलिंग करना, और कॉलिंग करना आपका मेन पर्पस हो गया। तो प्रोडक्ट सिर्फ आप फ़ोन यूज़ करने के लिए नहीं ले रहे, इसके साथ साथ कवर है, पैकेजिंग है, सारी चीज़ें इंक्लूड होती है, ठीक है ना। तो हम प्रोडक्ट को ना जब खरीदते हैं तो प्रोडक्ट को हम लेबलिंग कर देते हैं। लेबल का मतलब है कि कई पार्ट में बांट देते हैं। बेसिकली जो है इसे पांच, जैसे मैं बोलूं तो जैसे कि इस कैलकुलेटर का क्या काम है, मैंने कैलकुलेटर क्यों खरीदा, क्योंकि मैं इसमें जोड़ पाऊं। तो जो ये जोड़ रहा हूं मैं इस कैलकुलेटर के अंदर, ये इसका कोर फीचर हो गया, ये कोर प्रोडक्ट हो गया। लेकिन इसके साथ बटन्स भी हैं, डिस्प्ले भी है। अगर डिस्प्ले और बटन नहीं होगा, ये ऐड कर रहा है लेकिन डिस्प्ले बटन एक की भी अगर इसमें से लॉस कर दें, अगर हटा दे, तो मेरे लिए ये यूजफुल नहीं रहेगा, तो वो हो जाएगा हमारे लिए बेसिक प्रोडक्ट, ठीक है ना। कुछ एक कोर प्रोडक्ट है, कुछ हो गया हमारे लिए बेसिक, और इसके साथ साथ कुछ एडिशनल फीचर मुझे मिल जाए इसके अंदर, जैसे कि छः महीने साल भर की वारंटी, तो वो एडिशनल फीचर हो गया। तो प्रोडक्ट को हम अच्छे से समझेंगे। हमारे मन में सिर्फ एक ही चलता है कि भैया सामान खरीद लिया, वो क्या हो गया प्रोडक्ट। हम प्रोडक्ट का मतलब है कि हम हर एक चीज का पेमेंट कर रहे हैं। अगर आपने एक सपोज एग्जांपल आपने लेज खरीदा तो आप सिर्फ चिप्स के लिए पेमेंट नहीं कर रहे हैं, आप चिप्स के लिए पेमेंट कर रहे हो क्योंकि आपका मेन पर्पस है, तो वो तो हो गया कोर प्रोडक्ट। उसके साथ आप पैकेजिंग की भी प्रोडक्ट कर रहे हो, उसके साथ साथ आप जो उसने, उसने एडवर्टीजमेंट किया उसके भी कर रहे हो, उस दुकानदार के प्रॉफिट का भी कर रहे हो, तो हर चीज़ को वो हमारे लिए प्रोडक्ट ही माना जाएगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं प्रोडक्ट डिसीजन, ठीक है। तो प्रोडक्ट डिसीजन में सबसे पहले हम मीनिंग देख लेते हैं कि सर प्रोडक्ट है क्या, और मीनिंग देखने के साथ साथ हम देख लेते हैं, कहता है फिलिप कोटलर का क्या कहना है कि भैया जो एक प्रोडक्ट है, जो हमारा प्रोडक्ट है, एनीथिंग, कुछ भी अगर हमें मिल जाए, चाहे वो टेंजिबल हो चाहे इनटेंजिबल हो, कुछ भी चीजें हम लेते हैं तो वो एक प्रोडक्ट का ही काम करता है। कहता है कि a product is anything that can be offered to a market for attention acquisition. मतलब हम ऑफर करते हैं, मैं दुकानदार हूं, मैंने एक ऑफर किया कि मैं ये सामान बेच रहा हूं, मैं ये सामान क्या कर रहा हूं, बेच रहा हूं आपको। तो कुछ भी हो सकता है, चाहे मैं अभी अभी मैं आपको जो बेच रहा हूं वो सर्विस बेच रहा हूं, तो ये दैट इज इंटेंजिबल प्रोडक्ट हो गया। अगर मैं आपको ये पानी की बोतल बेच दूं तो दैट इज ये क्या हो जाएगा, टेंजिबल एसेट, टेंजिबल प्रोडक्ट हो गया। तो इंटेंजिबल प्रोडक्ट और टेंजिबल प्रोडक्ट हो सकता है। तो फिलिप कोटलर का क्या कहना था, प्रोडक्ट कुछ भी हो सकता है that can be offer to a market, market के अंदर फॉर अटेंशन एक्विजिशन, यूज और कंजम्पशन माइट बी, माइट आपका सेटिस्फाई नीड्स एंड वांट्स। मतलब यहीं तक है कि वो प्रोडक्ट जिससे आप सेटिस्फाई हो जाते हो, जो आप चाहते हो उसके लिए वो प्रोडक्ट माना जाएगा। Thus virtually anything can be covered within the आपका एम्बिट ऑफ द अटेंशन। जैसे सर्विस हो गया, सर्विस में क्या आ गया, आइडिया हो गया, ऐसे ही फिजिकल गुड्स में हो जाता है हमारा टेंजिबल पार्ट्स प्रोडक्ट हो गया, यूज जो करते हैं, use tangible intangible part such product, ठीक है। आगे क्या कहता है हम, हम देखें कंटिन्यू में, तो कहता है टेंजिबल और intangible part such leased car where the leasing is a service, leasing service है और car is a physical goods, तो दोनों मिला के भी हमारा प्रोडक्ट हो जाता है। कंजम्पशन कंज्यूमेबल आइटम होता है, जैसे फूड हो गया हमारा, फैक्ट, तो यानी सभी चीजों को कोई भी सामान आप खरीदने जाते हो वो एक प्रोडक्ट है। आप एक मेरे से अगर आप एक डेफिनेशन भी पूछ रहे हो और उसके बदले मैं आपसे चार्ज कर रहा हूं तो दैट इज अ प्रोडक्ट। आप रेल एयर में ट्रेवल कर रहे हो तो उस जो किराया दिया वो सर्विस है, लेकिन वो भी एक प्रोडक्ट के अंदर काउंट आएगा। The definition of product convey more than just आपका <clears throat> literal meaning, it's convey that the company business, जो कंपनी का बिजनेस है, for example the business of the Voltas air condition, जैसे वोल्टास का क्या काम है, एयर कंडीशन। तो बेसिक सी बात है, प्रोडक्ट को हमें अच्छे से समझना होगा। ये टेंजिबल इनटेंजिबल अलग-अलग भी हो सकता है, ये दोनों मिक्स करके भी हो सकता है। और प्रोडक्ट से वो प्रोडक्ट किसे कहेंगे जिससे किसी भी कंज्यूमर को उसके नीड्स और वांट क्या हो जाए, वो सेटिस्फाई हो जाए। बेसिकली प्रोडक्ट को देखिए हम लेवलिंग करते हैं, पहले प्रोडक्ट को दो पार्ट पे बांट देते हैं, मतलब सॉरी पांच पार्ट पे। पांच पार्ट पे किस किस पार्ट पे बांटा गया, लेवल ऑफ प्रोडक्ट काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इसे, ठीक है। लेवल ऑफ प्रोडक्ट सबसे पहला है कोर प्रोडक्ट। अब कोर प्रोडक्ट क्या होता है, जिसके लिए आप पेमेंट कर रहे हैं, मेन तो चाहिए ही चाहिए आपको। जैसे मैंने बताया कि बॉटल अगर मैं खाली दे दूं तो हमने पेमेंट किसके लिए किया, पानी के लिए, तो पानी हमारा क्या है इसके अंदर कोर प्रोडक्ट है, ठीक है ना। पानी कैलकुलेटर पे आपको सब कुछ हो और आपका कैलकुलेशन ही ना हो तो कैलकुलेशन क्या है, कोर प्रोडक्ट। वॉशिंग मशीन किस लिए ले रहे हो, अगर वॉशिंग मशीन की बात करें तो कपड़े धोने के लिए ले रहे हैं, तो कपड़े अगर नहीं धुलता तो कपड़ा धोना आपका कोर प्रोडक्ट, मतलब जो खरीदते हो जो, जो उसका पर्पस है उसको खरीदने का, वो क्या है हमारा पर्पस। जैसे मैंने डिजिटल बोर्ड लिया तो मेरा काम है पढ़ाना, अगर मैं पढ़ा ही नहीं पा रहा इस बोर्ड पे तो ये कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा मुझे, तो कोर प्रोडक्ट हो जाता है। तो कोर प्रोडक्ट नंबर वन है, कहता है the refers the basic product, ये हमारा बेसिक होता है, here to focus on the purpose which product is intended, मतलब जो हमारा पर्पस होता है खरीदने का वो प्रोडक्ट होता है हमारा कोर प्रोडक्ट। उसके बाद होता है हमारा जेनरिक प्रोडक्ट, यानी बेसिक प्रोडक्ट भी कह सकते हो। The represent the acquisition of the product. अब जैसे कि बेसिक प्रोडक्ट की हम बात करें, आपने अगर ये खरीदा है तो सिर्फ आपने कैलकुलेशन के लिए नहीं खरीदा, इसके अंदर बैटरी है, डिस्प्ले है, ये सब चीजें भी खरीदा, बिना इसके नहीं हो सकता। तो देखो कोर प्रोडक्ट तो वो है जो कि आपको चाहिए, और उस प्रोडक्ट को हेल्प करने के लिए काफी सारे आ, उसके अंदर एलिमेंट्स आ जाते हैं जिसे हम बोलते हैं basic product. For example TV, TV आपने विजुलाइज करने के लिए लिया है कि कुछ चीजें देखेंगे तो आपको दिख रहा है तो वो कोर प्रोडक्ट हो गया, यानी डिस्प्ले। उसके साथ साथ आपको बहुत सारी चीजें उसके अंदर है, स्पीकर है और भी बहुत सारी चीजें हैं, तो वो सारे के सारे कौन से हो जाएंगे, बेसिक प्रोडक्ट। होटल में ले लेते हैं, होटल में आपका क्या पर्पस होता है, होटल में आप जाओगे तो वहां पे पर्पस क्या होगा, सिंपल हम के उस होटल के अंदर क्या करें, स्टे कर लें।
अब स्टे करना पर्पस के साथ साथ आप बेसिक वहां पे देखिए टॉल हो, नहाने का हो, वाईफाई हो, टीवी हो, तो वो क्या हो गया बेसिक प्रोडक्ट, ठीक है ना। तो इसे क्या बोलेंगे, basic product. Expected product, expected product क्या होता है, this refer to the benefit consumer expected to get purchase product, मतलब जो आपकी एक्सपेक्टेशन है वो यहाँ पे होना चाहिए एक्सपेक्टेड। जैसे कि आप यहाँ पे चाहते हो कि प्रोडक्ट हमें कुछ सुपीरियर तरीके से मिल जाए, क्वालिटी अच्छा मिल जाए, जो आपके एक्सपेक्टेशन, जैसे होटल में जा रहे हैं हम किसी, तो होटल भी एक प्रोडक्ट है, तो वहाँ पे हमें नीट एंड क्लीन मिलना चाहिए, तो ये हमारी क्या है, एक्सपेक्टेशन है। अगर मैं कैलकुलेटर ले रहा हूँ तो हमारी एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट क्या है, ये अच्छा चलना चाहिए। ऐसे ही मैंने पानी की बोतल लिया तो मेरा एक्सपेक्टेड क्या है कि पानी जो इसके अंदर है वो साफ होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पानी गंदा होना चाहिए, तो वो क्या हो गया एक्सपेक्टेड। एक हो गया पानी तो प्रोडक्ट हो गया, पानी साफ होना चाहिए एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट हो गया, और पानी बॉटल के अंदर ही है, that is a basic product हो गया आपका, जिसको हमने बोला जेनरिक प्रोडक्ट आपका हो गया। अब इसके बाद देखा जाए ऑग्यूमेंटेड प्रोडक्ट, ये क्या होता है, स्पेशल फीचर। ऑग्यूमेंटेड का मतलब क्या होता है हमारा, अगर हम ऑग्यूमेंटेड का बात करें तो ऑग्यूमेंटेड मतलब होता है कि किसी चीज के अंदर आ, मतलब कि, कि कोई स्पेशल फीचर आ जाए। जैसे कि मैंने कहा कि आप 24/7 कभी भी कस्टमर केयर को कॉल कर सकते हैं, तो यानी सेल्स के बाद भी आपको सर्विस, जिससे कि आपके निश्चिंत हो जाते हो। मिंत्रा ने कहा कि आप 30 डेज में अपने प्रोडक्ट को क्या कर सकते हो, रिप्लेस कर सकते हो, तो ये क्या हो गया हमारा ऑग्यूमेंटेड प्रोडक्ट हो गया। इसके बाद पोटेंशियल, पोटेंशियल मतलब जो भी आप एक्स्ट्रा दे दो कि this refers to the potential transaction product आपको और फ्यूचर्स, और कोई भी फीचर दे दो, कैटेगराइज कर दो, जैसे कि आपने इसमें कर दिया कि आपका प्रीमियम है, या फिर उसको मतलब ऐसा कुछ करो जिससे कि आपको कॉम्पिटिटर से एडवांटेज मिल पाए। तो कोर प्रोडक्ट क्या हो गया, इस प्रोडक्ट के अंदर अगर देखा जाए कोर प्रोडक्ट की बात करें तो हम बॉटल की बात करते हैं, पानी कोर प्रोडक्ट है, बोतल बेस बेसिक है। एक्सपेक्टेड क्या है, पानी साफ होना चाहिए। अब इसके अंदर अगर मैं बोलूं तो अगर पानी में कोई दिक्कत हो तो कंप्लेन नंबर दे रखा है, तो ये क्या हो गया हमारा ऑग्यूमेंटेड प्रोडक्ट, क्या हो गया, कंप्लेन नंबर दे रखा है। इसके साथ देखा जाए तो इसकी बड़ी बोतल भी आती है, इसकी छोटी बोतल भी आती है, डिफ्रेंशिएट कर दिया। कंपटीशन के लिए हमने इसमें कुछ अच्छा फीचर ऐड कर रखा है कि आपको ये इजीली इस बॉटल के बदले आपको प्राइस भी मिल जाए, कुछ ऐसा मैंने कर दिया, तो वो क्या हो गया हमारा पोटेंशियल प्रोडक्ट हो गया। तो इसी को हम ना एक्सप्लेन कर लेंगे, बाकी इसमें यही पढ़ना है आपको, ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना। मैं फटाफट से ना रफली रफली आपको एक्सप्लेन, रफली क्या डिटेल में ही एक्सप्लेन करता जाऊंगा। सबसे पहला कौन सा दे रखा है सर, कोर प्रोडक्ट। पढ़िए कोर प्रोडक्ट क्या कहता है, कहता है it is the fundamental of आपका डायमेंशन, जो बेसिक प्रोडक्ट है, is the represent the bundle of benefit. इसके अंदर बहुत सारे बेनिफिट होते हैं for the prospective buyer, buyer के हिसाब से होता है। The core product answer the question, मतलब कि मुझे पानी चाहिए तो ये लो पानी।
दैट इज कोर प्रोडक्ट, ठीक है ना। What is the buyer really buying, जो बायर चाहता है खरीदना। Instead of women buying washing machine, women washing machine buy करना चाहती है, कंफर्ट एंड नॉट मेयर आपका कलेक्शन फॉर ऑफ टब्स, मतलब कि उसे वॉशिंग मशीन चाहिए, कपड़ा इजीली धो पाए, ना कि उसे चाहिए मोटर चाहिए उसका अलग, पार्ट्स अलग चाहिए, ये कहने का मतलब है, ना कि मोटर्स, नट्स, बोल्ट्स, ये सारी चीजें नहीं चाहिए उसको, उसको वॉशिंग मशीन, यानी women's buying lipstick, buying hope to the not set of chemical. अब उसे लिपस्टिक चाहिए अगर किसी वुमेन को, तो ऐसा नहीं है कि भैया हम उसे केमिकल दे दे और बोले तू खुद बना ले भाई, तो ऐसा नहीं पॉसिबल होगा, है ना। Chemical. The basic jobs of the market to be sell, तो जो मैंने बताया वो सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है। ये हो गया हमारा कौन सा कोर प्रोडक्ट। बेसिक प्रोडक्ट क्या होता है? It is a large packaging of the core product. Core product का पैकेजिंग एक तरीके से मान लो बेसिक प्रोडक्ट माना जाता है, where the target market recognise as offer, जहां पे हम करते हैं offer. For instant washing machine खरीदा था आपने कपड़े धोने के लिए, तो कपड़ा धोना आपका कोर प्रोडक्ट हो गया। Is the recognise as the collection of drum, उसके अंदर ड्रम है, हीटर है, नट्स है, बोल्ट है आपका, ये अगर देखा जाए सबको मिला दिया जाए तो उसके बिना तो बन ही नहीं सकता, तो वो बेसिक प्रोडक्ट हो गया। सेम लिपस्टिक के अंदर क्या है हमारा केमिकल वगैरह है, तो उन सभी को मिलाएंगे तभी, तो वो क्या चीज हो गई हमारी basic product. Service have also got a feature which are generally आपका इंटेंजिबल, जो कि इंटेंजिबल होता है, दिखता नहीं। जैसे कि हमने बोला कि भैया आपको सर्विसेज में मिल जाएगी, खराब हो जाता है, तो वो इंटेंजिबल होता है, वो भी बेसिक प्रोडक्ट है लेकिन हमें दिखेगा नहीं। द सर्विस लाइक है ऑटो रिपेयर, आपका रिपेयर हो जाएगा, इलेक्ट्रिशियन सप्लाई, आपका मैनेजमेंट कंसल्टेंसी, कैसे आपको न्यू प्रोडक्ट लिया तो कैसे चलाना है, इंस्टॉलेशन, ये सारी चीजें इसके अंदर आ जाएगी। इसके बाद देखते हैं एक्सपेक्टेड, यानी सर आपकी उम्मीद क्या है प्रोडक्ट के साथ, उसे क्या बोलेंगे हम, एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट। चलिए एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट को देखते हैं। जैसे कि कहता है the customer expected basic product, basic product है जैसे कंप्यूटर, जैसे कंप्यूटर में भी सर्टेन फीचर। अब हमारा एक्सपेक्टेशन है कि विंडो 10 होना चाहिए, 16 जीबी होना चाहिए और एफएफडी जो भी होना चाहिए, डेस्कटॉप होना चाहिए, टावर मॉडल होना चाहिए। यानी जैसे मैंने बोला एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट क्या है बताओ, इसके अंदर पानी साफ होना चाहिए। पानी क्या हो गया बेसिक, बॉटल क्या, अ, पानी क्या हो गया कोर, बॉटल क्या हो गया बेसिक, और पानी साफ होना चाहिए, ये हो गया एक्सपेक्टेड। तो ये नॉर्मली आप पढ़ लोगे तो आपको सारी चीजें समझ में आएगा। Expected product is the product which is normally taken for the grant by the customer, however the minimum expectation, जो भी एक्सपेक्टेशन है उसके अकॉर्डिंगली होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद है ऑगमेंटेड प्रोडक्ट। क्या कहता है, it is the broader कंसेप्शन ऑफ द प्रोडक्ट कहता है कि ये बड़ा है हमारा conception, the represent the totally benefit of the person may be receive. आपका एक्सपीरियंस कैसा मिला getting formal product, formal product को लेके, the augmented product of TV, जैसे टीवी सेलर है, is not only sell TV but also free home delivery, यानी उसके साथ एक पार्ट हमने अटैच कर दिया कि आपको फ्री होम डिलीवरी मिलेगा। आ, एक सेकेंड, कहाँ गया चार्जर? ठीक है चलिए, उसके साथ फ्री होम डिलीवरी मिलेगा एंड इंस्टॉलेशन वारंटी भी मिलेगा प्रोडक्ट के साथ, ये सारी चीजें मिलेगी। तो ये क्या हो गया आपके ऑग्यूमेंटेड प्रोडक्ट। मतलब सर फ्री होम डिलीवरी वो भी एक प्रोडक्ट है लेकिन इंटेंजिबल है, सर्विस मिलेगा वो भी एक प्रोडक्ट है। The dimension of the product is very important firm operating the competitive market, और ये चाहिए कॉम्पिटिटिव मार्केट में ये आपको देना पड़ता है। Augmented product able to the attract to the customer and service to the, और बाकी की सारी चीजें आप ये पढ़ सकते हैं। कहता है competition in the durable consumer, जैसे ड्यूरेबल कंज्यूमर की बात करते हैं, product start the level, level है, it does not the start to the basic product level, basic product से नहीं हो सकता, it start only when the customer expectation are not meet equally the different brand. मतलब हमें कंपटीशन के अंदर अगर मैंने बोला कि भैया मैं एक फोन देता हूं, एक लैपटॉप देता हूं चलो आपको, और लैपटॉप जो है वो आईफोन आई मैकबुक से भी बहुत अच्छा है, मैकबुक से सौ गुना अच्छा है, लेकिन इसमें गारंटी नहीं देंगे, तो आप मैकबुक को बीट कैसे करोगे? कर ही नहीं पाओगे। फिर आपने वारंटी तो हटा ही दिया। अगर मैं कहूं कि एक लैपटॉप है, लाइफ टाइम की वारंटी है, देखो वो लैपटॉप कैसे बिकेगा, एकदम बिकेगा, सारी कंपनी बाहर लाइफ टाइम वारंटी के अंदर, ठीक है ना। Uh, if all major brands have uh, almost similar features, quality, style, however, the company must the consider that the relative cost augmented. अगर सब चीज है तो भैया हमें प्राइस के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। इसके बाद लास्ट है हमारा पोटेंशियल, द लास्ट लेवल, पांचवा लेवल है, last level of the product is the potential part of उसका style, colour, grade, quality that not change in the structure और करेक्टर इन द माइंड। जैसे कि हम बात करते हैं कार की बात करते हैं, कार को दो कैटेगरी में बांट दिया, मारुति महँगी कार भी बना रही है सस्ती, तो उसने क्या कर लिया, पोटेंशियल प्रोडक्ट बना लिया, यानी दो पार्ट में बांट दिया, और हमें डिफ्रेंशिएट करना होगा हर प्रोडक्ट को, ठीक है ना। इसका कहना है for example today change in the information technology have the brought about the change in the processing speed, मतलब जो प्रोसेसर का स्पीड है वो चेंज हो गया कंप्यूटर का। This have been the made आपका anticipated reduction in the size, size भी कम कर दिया। अब कंप्यूटर जो बड़े बड़े हैं, अब लैपटॉप क्या हो गया, छोटे छोटे आने लग गए। तो हमने क्या करा, उस प्रोडक्ट को मतलब और प्रोडक्ट से हमें डिफ्रेंशिएट करना, अपने प्रोडक्ट को अलग बनाना, और अलग बनाने से क्या बेनिफिट मिलेगा कि बहुत अच्छे से हम कर पाएंगे, ठीक है ना। तो ये कौन सा प्रोडक्ट हो गया सर, पोटेंशियल प्रोडक्ट हो गया। इंपॉर्टेंस क्रिएटिंग द डिफरेंट आपका by the change in the product level which might be required to computer computation. तो ये हो गए हमारे कौन से सर, लेवल ऑफ प्रोडक्ट। तो लेवल ऑफ प्रोडक्ट को अगर हम ध्यान से देखें, ये दोबारा रिपीट हो गया, कोई बात नहीं। लेवल ऑफ प्रोडक्ट को ध्यान से देखिए तो क्या क्या है। सबसे पहले कोर प्रोडक्ट है। कोर प्रोडक्ट कौन सा होता है, चलो दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं। मैंने ये लिया, मेरे सामने है। तो सर जब ये लिया ना तो मेरा पर्पस क्या था, इसको चार्ज करना, बैटरी को चार्ज करने के लिए लिया, तो वो क्या हो गया, मेरा कोर प्रोडक्ट हो गया। अब भैया बैटरी चार्ज होने के साथ साथ इसके अंदर प्लास्टिक लगा है, प्लग लगा है और लाइट इंडिकेटर वगैरह भी लगा है यहाँ कहीं ना, तो नीचे इंडिकेटर लगा है। तो ये क्या हो गया, बेसिक। एक्सपेक्टेड कि भैया फास्ट चार्ज हो जाइए, चार्ज हो एटलीस्ट, तो वो हो गया एक्सपेक्टेड। ऑग्यूमेंटेड क्या हो गया कि भाई इस पर सर्विस तो मिलनी चाहिए यार, कैसे मिलेगा, कस्टमर केयर का नंबर तो उसके रैपर पे था, मैंने लिख लिया। इसके बाद स्पेशल क्या है, कहते हैं कि भैया ड्यूरेसेल के लिए चीज़ें बढ़िया होती हैं, और ड्यूरेसेल का मैंने क्या लिया, बैटरी भी लिया, ठीक है ना। तो ये हमारा लास्ट हो जाता है क्या, पोटेंशियल प्रोडक्ट, इसके अंदर मतलब कि अच्छे हैं। तो इस तरीके से प्रोडक्ट को हमने डिफाइन कर दिया, ठीक है।